नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Sharad Choudhary और आप सभी का स्वागत है Awareness Tape में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung wireless power bank के बारे में। इसका हम आपको फुल रिव्यू करके दिखाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये मैसिव powerbank आता है 10,000 mAh की बैटरी के साथ। बात करते हैं इसके डिज़ाइन की, तो यहाँ पे आपको फ्रंट की तरफ एक रबराइज्ड फिनिश देखने को मिलती है और बैक की तरफ आपको मेटेलिक फिनिश देखने को मिल जाती है, जो कि इसे काफ़ी प्रीमियम लुक प्रोवाइड करती है। और ये powerbank ची wireless चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो जितने भी ची wireless चार्जिंग सपोर्टेड डिवाइसेस हैं उनको आप चार्ज कर सकते हैं। और इसके ये फास्ट wireless चार्जिंग सपोर्ट करता है, जिसका मतलब ये 7.5 वॉट्स, अ, की स्पीड से आपके डिवाइसेस को फास्ट वायरलेसली चार्ज करेगा। वायर्ड चार्जिंग की हम बात करें तो वो है इस पर 15 वॉट्स। नाउ बात कर लेते हैं इस डिवाइस पे पोर्ट्स की गाइस। तो यहाँ पे आपको एक USB type A port देखने को मिलता है, जो कि सिर्फ एक आउटपुट पोर्ट है, तो इससे बस आप अपने डिवाइसेस को चार्ज कर पाएंगे। दूसरा यहाँ पे USB type C port देखने को मिलता है, जो कि बोथ इनपुट और आउटपुट पोर्ट है, यानी कि आप इससे अपने चार्ज, अ, डिवाइस को चार्ज कर सकते हैं और इससे आप इस अपने powerbank को भी चार्ज कर सकते हैं। और फिर उसके बाद आपको LED इंडिकेटर्स मिल जाते हैं यहाँ पे। और आप इस ह्यूज 10,000 mAh के powerbank की बैटरी को विद इन 4 आवर्स चार्ज कर सकते हैं फ्रॉम 0 टू 100। और गाइज, आप अपने इस wireless power bank पे फ़ोन तो चार्ज कर ही सकते हैं, साथ ही साथ आप अपने ईयरबड्स भी चार्ज कर सकते हैं अगर वो wireless चार्जिंग सपोर्ट करते हैं तो। और साथ ही साथ आप अपनी स्मार्ट वॉच को भी चार्ज कर सकते हैं अगर वो wireless चार्जिंग सपोर्ट करती है तो। और दोस्तों, इसका सबसे एक और कूल फीचर है कि ये दो डिवाइसेस को एक साथ चार्ज कर सकता है, यानी कि एक डिवाइस के तो आप वायरलेसली चार्ज कर सकते हैं और दूसरे डिवाइस को आप वायर से चार्ज कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप कभी दो डिवाइसेस को एक साथ चार्ज करेंगे तो उस वक्त फास्ट चार्जिंग दोनों ही मोड्स में काम नहीं करेगी, दोनों ही मोड्स के लिए स्टैंडर्ड चार्जिंग काम करेगी। और दोस्तों, अगर आप एक Samsung लवर हैं, आप Samsung के, अ, प्रोडक्ट्स के एनवायरनमेंट में रहते हैं, तो इससे बढ़िया wireless power bank आपको नहीं मिलने वाला है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही कूल अपडेट्स लेके आता रहता हूँ। Thank you for watching.